गुण मॉनिंग दोस्तों में नाम मुमी तेजर है और आज हम एक ऐसे टॉपिक के साथ आए फिजिप्स का टॉपिक है जो सभी एक्जामों में पूछा जाता है इंस्ट्रूमेंट के बारे में यानि कि उपकरण कौन सा एक्परेंट कहां यूज होता है आज के इस वीडियो में हम इंपर्टेन इंपकरण के बारे में जानेंगे जिसके बारे में हर इक्जाम में हर छोटे बड़े इसआम में पूछा इता है तो सबसेट प्रुए कि आपने सुनाओगा रेडार ठीक है इंग्लिश में आप रेडार का उपकरण यह जो उपकरण है एक रेडार है कुछ ऐसा होता है ग्रीन कलर का इसके अंदर यह चार ऐसे साइंग बने रहते हैं यहां पर डॉट बना रहता है तो इस पर क्या है रेंज फाइंड करने के लि स्कंद्धर है कम ना कि लिए इसी कहान है कि याद करेंगे से याद हो जाएगा माइन में एसे याद करेंगे याद हो Жाएगा ने रेडार के रेंज का पता लगाना अब हमने क्या का समुत्र के बीतर अगर बैठे हुए हैं तो रेडार का इस्तिमाल करते हैं समुत्र के बीतर क्या होता है सम्मरीन होता है सम्मरीन के अंदर होता है सोनार सोनार लगा रहता है आपसे एक्जाम में पूशा जाता है सोनार किसले यूज किया जाता है तो सोनार क्या है छुपी हुई वस्तू जो समुद्र के मीतर छुपी हुई वस्तू होती है उसको पता लगाने के लिए किया जाता है पहला नमबर की छूपी हुई वस्तु छूपी हुई वस्तु को कहां पे समुद्र में यह याद रखेगा समुद्र के वीतर जो छूपी हुई वस्तु है उसका पता लगाने का दूसरा यह भी आक्षन में दे सकता है किसी वी वस्तु की दूरी समुद्र के वीतर की वस्तु की दूरी कितनी है दूरी वह फाइंड करने के लिए हम सोनार का यूज करते हैं तो एक्जाम में यह पूछा जाता है सोनार किसले प्रहों होता है तो चुपी हुई वस्तु को प्रहों करने के लिए समुद्र के वीतर चुपी वह वर्तू या उसकी डिस्टन्स अब एक और पॉस्टन से सोनार से बनता है इसका फुल फॉर्म होता है यह सोनार एक उपकरण है लेकिन इसका फॉल फॉर्म होता है S को दोनों से होता है सांड N से होता है नवीगेशन N ये से होता है N और R से होता है ranging यह बहुत इंपोर्णन है आप से पॉछा जा सकता है इसका फॉल फॉर्म बता ही ये तो सोनार का फॉल फॉर्म है Sound Navigation and Ranging यहां किसले उप्तू होता है ₹्य छुपी हुई वस्तू समुदर के बीबींचा और इने-इमो-मीटर ठीक है एनीमो यह एनीमो इनीमो मीटर एनी एसे आ रहा है यहां से आप याद करेंगे ए से एयर सबस्राइए बारे में सबस्क्राइमें पूसर भारे में और कि दाग पता करने के लिए प्रेर को सबस्क्राइए यानिकि कि मतलत होता है यह वायू की गति वायू और आपने के लिए यह करते हैं तो अब पहले तो आपने क्या पढ़ा रेडार रेंज का पता लगाने के लिए सोनार चुपी वस्तु जो समुद्र के अब या वस्तु की दोरी समुद्र के बीतर कितने दूढ़ी है वह पता लगाने के लिए भी सोनार का यूस होता है एंइमो मिटर क्या है A से या धटकिका एयर मांड में आजाएगा एयर एनइमो मिटर लिका है एसे होगा A एर मतलब होता है वायू वायू की गती इसी में एक और कॉंसर्ट है चौथा वाला कि फैरो मिटर कि अलब है लुए है के अगश्च फैरो मिटर ड़ गड़ का कि अभी आप बाद कीया ने इसका पता लगाते हैं शोनाक से नींचे चुपी वी वश्कूप का पता लगाते हैं किसकी समुद्र की घरॉई समुद्र की गहराई का पता लगाने से फैरो मीटर का प्रयोग किया लगता है तो यह समुद्र से लिलेटर एक यह टॉपिक है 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 य अभी मैं रिवाइस करवा दूंँ अच्छे से तो जैसे देखे समुद्र समुद्र से रिलेटेड एक तो है रेडार पहला दूसरा है सोनार रेडार सोनार और फैरो रॉन के यह क्या है व्हेरा निंदो में अपने लिए क्या है की रिलेट याने की वायू से व्तिवा कैके कि कि लिएक παड़ां मूल दॉमट्र यह ये क्या करता है वाहीवन जति बताता है कि कें इतना तज़ हमाद चड्र है किस्थ वाईूम्स के अख सबको बता हो आ कि वायूमंडल की था थाम रखाता था में कि अगैं चिह यह कि तंग शूद Bedart el अब इसके बाद ढाता है आपका one of the यानीच टा chrom है ताप से दो रिलिएटरेड एक तो आपको जो पता है वो थर्मोमीटर है अब देखें आपको फाल नोगत चल गया है एक तुछन तर्मोमिटर है जो घर में थर्मोमीटर यूज़ करते हैं ताप का पता लगाने के लिए है ताप का पता लगाने के लिए अभी जब कोरोना काल चल रहा है तो एसे दूर से रखे देखा जाता है उसको बोला जाता है आप यह किसल् revis cup का उच्छ ताप को पता लगाने के लिए हमें फाइं गिर करना है और नौर्मन अट्रेktर को पता करने के लिए सफ्राइब के सब्सक्राइब तो तो आप इस तरह से याद करेंगी Сам questa अब देखें दो और होता है अब एक जो बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है वो होता है हाइट्रोमीटर एक होता है हाइड्रोमीटर एक होता है पानी एक होता है पानी इस से हमको क्या याद हो जाएगा पानी यह पानी का घनस्तों नापने के लिए दनकतो है पाणी का घनस्तों का पता लगां के लिए हम इपक इसकरते हैं तो आपको एख है लेक्टो लेक्टो से आपको याद आ रहा होगा रावा लेक्टो चौकलेट जो माल्टो आता था लेक्टो आता था और तो यह से दूरा चल जाएगा कि याद करेंगा दूद है ठीक है लैक्तो एक चौकलेट आता था लैक्टो चोकलेट माल्टो आता था यह ज़िस में लाकेी वितनेशा के दूद की घनतव दूद का घनत्व नापने के लिए दूद कितना घनत्व है दूद का कितना वो है कितना मोटा पन है दूद तो वो किसे पता करते हैं लेक्टोमीटर से फिर सरिवाइस करवाते हैं हाइड्रोमीटर पानी का घनत्व लेक्टोमीटर दूद का घनत्व और हाइड्रोमीटर हव क् w लुद सुमीडर है एक लगश मीटर ऐक है सिस्मों ग्राफ सिस्मों मिस उद्र ग्राफ सिर्समों इतने मिन नहींद ईanor ग्राफ सिस्मों ग्राफ तो यह जो लक्ष मीटर है यह प्रखाश की ति प्रकाश की तीव्रता क्या है धिफ्रता से रिलेटे्ड नापने के लिए हम इसकारे करते हैं हम जब度 कम की तीभरता कुन आपने के लिए भू कम हुआ ठीकिन यह नापने के लिए प्रत którą सिस्मा सब्रत्रेज지 बन갈े attempt कर लिए क्या लागश मेंचनलाक्स ग्राफ के धीकए अब जैसे समुग्राफ तो आपको याद पॉलीग्त वह वाँ हो सुर्का इस्टॉमेंट इस जुट का पता लंगाता है जूट का पता लगाता है, ठीक है क्या, पॉलिग्राफ, सिस्मोग्राफ क्या है, खोकम की तीवरता पता लगाता है, लगस मीटा क्या, प्रकाश की तीवरता पता लगाता है, पॉलिग्राफ क्या है, जूट का पता लगाता है, ठीक है यह टीन याद हो गया, ठीक है, अब द कर दो कर दो कि यह बहुत ज्यादा पूच सकते हैं अधी है यह स्टेटर सकोड पड़ाय उसका बीट से लिए स्टेटर करने के लिए स्टेटर आपके यह बहुत इंपंटेंट है अभी क्योंकि क्योंकि लिए है तो एक्जाम में इस से मेडिकल कर्म से रिलेटेड यह सब कोशन पूछ सकता है पाइलो मीटर जब रूब कूछ सकता है स्टेटिस्कोप पूछ सकता है और जो आप बताने वाला वह शायद पूछ सकता है क्योंकि इसका नाम भी याद करना बड़ा मुश्किल है फ्यूदो टques milj को मेलो में जो जीबाँ ब्रूशन में मुथ या अपने देखा बहुत होगा इसको आपने देखा बहुत होगा लेकिन लाम पैहली बार होंगे ये बीशिंद में अपनें की मशीन नहीं होता जो यहां पैहां पनेंग Boy Hai यह उसी का नाम है यह बहुत इंप्व इसका मतलब होता है ब्लेड प्रेशर यानि कि दाग ब्लेड का दाग ब्लेड प्रेशर नापने के लिए यूज करते हैं कौन सा स्विगनो मैनो मीटर और यह स्टेडिस्कोप इसके अलावा एक आता है का केरेसं आपने के लिए इसितिमाल हुता है चौन सा यूज होता है कौल की शुदता के लिए होने के लिए इस्तिमाल थूल के लिए तो यह सारे चित्ते भी मैंने पढ़ा है वह बहुत इंपॉर्टेंट है शोला नाम ऐसे हैं छाट के मैंने आपके लिए दिया है आपको अगर अच्छा आया होगा तो प्लीज कमेंट करके बताइए मैं और लेके आऊंगा ऐसे वीडियो और आपको और सिखाऊंगा कि और क् कर लीजेगा स्पिंग्नो मैंनो मीटर यह क्योंकि एक ऐसा अच्पठा नाम है पूल भी सकता है इस तरह से भी पूल सकता है ब्लैक पेशन नापने वाला कौन सा इस्ट्रूमेंट है तो यह याद रखेगा ऐसे उल्टा करके भी पूल सकता है तो कैसे भी सकता हाट पीट म समझ में वीडियो य जानता हूं कि फोड़ा सा याद करने वाला है का थोड़ा थोड़ा बोर्स लगाhramshetite तत्रीपकर याद करेंगे लेकिंगों सबसे हैं समुद्र के बारे को बताया था समुद्र से रिलेटर रेडर सोनार और उसके बात पिर मैंने बताया था यह सब समुद्र से रिलेटर क्या-क्या है रेंज को पता लगाने के लिए थे सोना क्या छुब्य हुई वस्तों का पता है यह थे ले समुद्र की गयराईट gains अब्द इसzufंद है लिए से निंटार हाए हवा की गति फाइंट करने के लिए याने की वाईयो की से फाहिं करने के लिए यह थे करने के लिए ने सिस्टेमािटिट वैसे याद किया है और आपको भी वैसे ही याद करवाने की कोशिश कर दो कि मैं भी इसी तरह से चाहर रिलेटिट कौन कौन से है थर्मोमेटर और सविद भालमेटर ठर्मो अबसे आप investing पार्ज और समेंटी जाद कर लीए ब्रकास की तुर्टारर आपने के लिए उपने के लिए प्रकास की तीवरतार नापने के लिए तो वो खम की त्रीव्ड राप ने के लिए था graph जिसमें graph आ रहा था उससे मैं ने एक polygraph बताई तो यह कुछ ऐसे 16 वीडियो नाम ते 16 नाम ते जिससे आपको अच्छे से याद हो जाएगा मैं जानता हूं दो तीन नाम अच्पते हैं उनको अलग से याद कर लिजेगा लास्ट में जैसे कि कैरेट मीटर हैं भोकम की तीवरता और प्रकाश की तीवरता एक साथ याद कर ल ख्राव से नाम